हेलो गाईस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाईस की noise color fit pulse 2 max smart watch में आप लोग stress level को कैसे measurement कर सकते हो अगर आपके पास एक noise color fit pulse 2 max smart watch है और इस watch में आप लोगों को stress को measurement करना है कि stress level आपके कितने हैं तो आप लोग कैसे measure कर सकते हो गाईस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसन आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लीजिए तो चलिए गईस वीडियो को start करते हैं अगर आपको जो इस stress level को measurement करना नहीं आता है आपको जो यापर option नहीं मिल रहे तो कैसे ठूंडोगे गाईस तो आज के वीडियो में यहीं बताऊंगा इसलिए वीडियो को लास तक देखते रहे गाईस तो चलिए वीडियो को start करते हैं stress level को measurement करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को इस button पर क्लिक करने है तो इस button पर आप लोग एक बर क्लि कर लीजिए नीचे देख सकते हैं एक दिम लास्ट में यहाँ पर एक stress का option देखने को मिलेगा तो stress के option पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आप लोगों को जैसा पहनने को बोला गया है यहाँ पर से आप लोगों को एक 70 मिटर दूर तो ऐसा है तक का आप लोगों को इसक maximum कितना है minimum कितना है वो भी आप लोग देख पाओगे और आपका कितना है वो भी आपर बीच में दिखा देगा तो यहाँ पर से थोड़ा सा वेट कर लेना है यहाँ पर measure हो रहे हैं आपका stress level तो यहाँ पर एकदम प्रोपर नहीं होगा क्योंकि मैंने इसको नहीं पहना है मैंने इसको सिर्फ हाथ में लिया है आप लोग अच्छी तेरी किस इसको पहन लीजिए पहनने के बाद यहाँ पर आपका जो stress level है वो देखने को मिल जाएगा तो ऐसे गर के जो है आप लोग अपने noise color fit pulse to max smart watch में stress level को measure कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों को यह वीडिय अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाई